पहली बात, मार्क्स वो क्यों आए हैं उसके पीछे का रीजन जरूर एनालाइज करिए कि यार मैंने ये वाला चैप्टर, ये वाला टॉपिक, ये वाले सब्जेक्ट में अच्छे तरीके से किया था और ये वाला अच्छे तरीके से नहीं किया था, ठीक है। सेकंड, एक बहुत ही आपको इंपॉर्टेंट चीज बताता हूं, कॉमन डायलॉग है जो आप लोगों ने अपने घर पे, समाज में, गली मोहल्ले, दोस्त में, रिश्तेदारों में सुना होगा, जो हम भी बहुत ज्यादा सुना करते थे कि ये समझदार है, ये बेवकूफ है, ये समझदार है, ये बेवकूफ है, ये समझदार है, यार, अरे यार ये तूने बेवकूफी कर दी यार, ये अच्छा यार समझदारी से काम लिया तूने दिमाग। आई यूज टू आस्क, मैं, मैंने ये क्वेश्चन को लेके मैं अपने फादर के पास गया, ठीक है, मैंने उनसे पूछा, मैंने पापा ये सारे लोग बोलते रहते हैं कि यहाँ पर आपने गलती कर दी, ये बेवकूफी कर दी, या ये समझदारी दिखाई आपने, सब सब लोगों को बोला जाता है कभी ना कभी, कैसे पता चलता है कि कोई समझदार है या कोई बेवकूफ है, ठीक है। He gave a one line answer which has stuck with me till now, ठीक है, and it will stuck with me like the till the very end of my life, ठीक है, एंड that is कि एडवाइस सबको मिलती है, है ना। जब आप कोई कदम आपने उठाना होता है, आप अपने आसपास दोस्त यार रिश्तेदारों से एडवाइस लेते हैं कि ये मुझे काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ठीक है, और सही रास्ते की एडवाइस सबको मिलती है, सही डिसीजन क्या लेना चाहिए उसकी एडवाइस मिलती है, चाहे वो आपकी इनर इंट्यूशन बताए या कोई घर में बताए, ठीक है। जो सही एडवाइस को सुन लेता है, समझ लेता है और उसके ऊपर एक्ट कर लेता है वो समझदार है, और जो दूसरा पर्सन कहता है अबे इसे क्या पता है यार, जो मुझे पता है यार, ठीक है, और बाकियों को उस पे काम नहीं करता है, वो बेवकूफ है। सेम इज द केस यार। अभी मैं आप लोगों को एक एडवाइस देने जा रहा हूं, ठीक है, क्योंकि कल कोई ये ना कहे रिजल्ट सेलिब्रेशन पे खड़ा होकर कि सर आपने ये बात बताई नहीं थी, है, या कहीं जाने जब रिजल्ट सेलिब्रेशन मिस कर देंगे तब रिजल्ट स्टेज पे जब जाके कोई खड़ा होगा तब वो बोलेगा कि यार सर वो आपने जो बात बताई थी ना, बड़ी ही शानदार बात बताई थी सर, मैंने उसी दिन सुन लिया था। ऐसे कई सैकड़ों वीडियो हैं यूट्यूब पे जो बच्चे इंटरव्यू में आके बोलते हैं कि अमित महाजन सर ने वो बात बोली थी, वो मैंने मान ली थी, मेरा सिलेक्शन वहां से हो गया। समित सर ने ये बोला था, वो बोला था, मैंने उसको मान लिया, मेरा सिलेक्शन हो गया। ऐसे बहुत सारे वीडियो हैं ऑलरेडी यूट्यूब पे, ठीक है, हमारे अपने ही चैनल्स पे सारे के सारे पे। तो मैं आज आपको एक एडवाइस देता हूं, ठीक है, सुनना ना सुनना, समझना वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। मैं बताता हूं, ठीक है, जब भी आप कोई टेस्ट दें, ठीक है, उसमें जहां पर आपने गलतियां करी है ना, गलतियां हमेशा कॉन्सेप्ट रिलेटेड ही होती हैं। यार मैंने गॉस थ्योरम का ये फॉर्मूला लगाना था, उसकी जगह ये फॉर्मूला लगना था, या गॉस थ्योरम में ये फॉर्मूला लगाना था और मैं उसे भूल गया, है ना, व्हाट एवर दैट इज, ठीक है, जो भी गलती है उसके लिए एक कॉपी बनाइए, अपनी मिस्टेक्स की कॉपी। उन कॉपी में वो सारी मिस्टेक्स लिखा करो, ठीक है, क्योंकि वो गलतियां वो हैं जो आपकी तैयारी करने के बाद आई हैं। बात को समझे, ये गलतियां वो हैं जो आपके तैयारी करने के बाद आई हैं, यानी कि जितनी हम तैयारी कर चुके उसके बाद निकली हैं ये गलतियां, ठीक है। तो ये वो गलतियां हैं जो फाइनल एग्जाम में जाके रिपीट हो सकती हैं। तो जहां पर भी जिस क्वेश्चन में जो गलती हुई है, कॉन्सेप्ट का एरर हुआ है, मैंने नॉट करेक्ट नहीं पढ़ा था, लिखना which of the following option is correct पढ़ लिया था, नॉट करेक्ट नहीं पढ़ा था, तो उस पर लिखो कि मैंने क्वेश्चन को अच्छे तरीके से रीड नहीं किया था, ठीक है। आप इस बात को मानिए, अपनी मिस्टेक कॉपी बनाइए, देखिए चीजें कैसी फ्लरिश होंगी, ठीक है। हर एक क्वेश्चन का लिखें, हाँ हर एक क्वेश्चन का लिखें, चाहे छोटा छोटा एक एक लाइन में लिखें, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा कि भैया कॉपियां ही काली करते रहो, ठीक है।